नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं प्रखर श्रीवास्तव आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Guru Ghantal में। दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक है NCB, narcotics control bureau, स्वापक नियंत्रण ब्यूरो। अभी कुछ देर पहले सुशांत सिंह राजपूत के केस में एक नया एंगल निकल कर आता है। इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट ने एनसीबी को एक चिट्ठी लिखी है और अब narcotics control bureau भी इस केस में अपनी भागीदारी देगा, क्योंकि अब इस केस को एक और एंगल से जांचना जरूरी हो गया है और वो है ड्रग्स का एंगल। क्योंकि माना ये जा रहा है कि सुशांत सिंह राजपूत के कई दोस्त ड्रग्स लेते थे और उनका कई सारे ड्रग्स डीलर जो कि इंडिया में मौजूद हैं और इंडिया के बाहर मौजूद हैं, उनके साथ संबंध है। तो इस एंगल से इस केस को जांचने के लिए एनसीबी को इस जांच के लिए ईडी ने खत लिखा है और राकेश अस्थाना जो कि एनसीबी के डायरेक्टर हैं, उन्होंने भी आज तक के सामने ये कहा है कि हाँ, अब हम भी सुशांत सिंह राजपूत के केस में जांच करेंगे। तो मैं आज आपको एनसीबी के बारे में बताऊंगा। वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक, शेयर, कमेंट करना ना भूलिए। Guru Ghantal को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। दोस्तों, एनसीबी भारत की एक nodal drug law enforcement and intelligence agency है, जिसका काम क्या है पता है? सिंपल सा, ड्रग ट्रैफिकिंग को रोकना, मतलब ड्रग ट्रैफिकिंग के खिलाफ फाइट करना। जो लोग ड्रग्स खरीदते हैं, बेचते हैं, उनके खिलाफ फाइट करना, उन्हें रोकना, और जितने भी इलीगल सब्सटेंसेस भारत में हैं उनके अब्यूज़ के खिलाफ फाइट करना। मतलब अगर कहीं पर भी साइकोट्रॉपिक सब्सटेंसेस या ड्रग्स की बात आती है, इनको खरीदने या बेचने की बात आती है, वहाँ पर जांच सीधे एनसीबी को दी जाती है। और दोस्तों, इसका निर्माण 17 मार्च 1986 को हुआ था, ताकि दो एक्ट को पूरी तरह भारत में लागू किया जा सके और अगर इस एक्ट से रिलेटेड किसी भी तरह का, मतलब इस एक्ट के खिलाफ जाकर कोई काम करता है तो सीधे वो एनसीबी के जांच के दायरे के अंदर में आएगा। और वो एक्ट कौन-कौन सा है? Narcotics drugs and psychotropic substances act 1985 and the prevention of illicit trafficking in narcotic drugs and psychotropic substances act 1988। इन दोनों एक्ट के तहत भारत के अंदर ड्रग्स खरीदना, ड्रग्स बेचना, ड्रग्स बनाना, ये सब इलीगल है। और अगर ऐसा करते हुए कोई पकड़ाता है तो सीधे एनसीबी को जांच दी जाती है। अक्सर आपने सुना होगा कि इतने किलो हेरोइन के साथ ये पकड़ाए, इतने किलो इसके साथ ये पकड़ाए, तो ये सीधी जांच एजेंसी को दी जाती है और वो है narcotics control bureau.
तो इसीलिए इनको ईडी ने खत लिखा कि आप अब आप सुशांत सिंह राजपूत के केस में ड्रग्स के एंगल से जांच कीजिए। दोस्तों, डायरेक्ट रिक्रूटमेंट एनसीबी में होती है, पोस्ट निकलते हैं अक्सर, लेकिन इसके अलावा एनसीबी में जो ऑफिसर होते हैं वो Indian revenue service, Indian police service और जो पैरामिलिट्री फोर्सेस होती हैं वहाँ से डायरेक्टली मेंबर रिक्रूट किए जाते हैं। ठीक है, वैसे तो इनका एग्जामिनेशन होता है। अगर आपको डायरेक्टली एनसीबी में जाना है तो या तो आप आईपीएस ऑफिसर हो, या तो आप आईआरएस ऑफिसर हो, या तो फिर आप पैरामिलिट्री फोर्सेस में रहे हो। Narcotics Control Bureau का हेडक्वार्टर दिल्ली में है और इसके अलावा इनके कई सारे फील्ड यूनिट्स हैं और ऑफिसेस हैं जो कि मुंबई, इंदौर, कोलकाता, दिल्ली, चेन्नई, लखनऊ, जोधपुर, चंडीगढ़, जम्मू, अहमदाबाद, बेंगलुरु, गुवाहाटी एंड पटना में स्थित हैं और ये सीधे होम मिनिस्ट्री से एफिलिएटेड है। और इनका जो मेन पर्पस है मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, ड्रग ट्रैफिकिंग के खिलाफ फाइट करना ऑल इंडिया लेवल पे। और इसके अलावा ये भारत की कई सारी एजेंसीज़ को कोऑपरेट करते हैं, जैसे कि अभी ये सीबीआई और ईडी को कोऑपरेट करेंगे सुशांत सिंह राजपूत के केस में। तो इनका एक काम और है कि ये कई सारी एजेंसीज़ के साथ कोऑपरेट करते हैं, like custom and central excise, GST, state police department, CBI, central economic intelligence bureau और भी भारत में जितनी भी इंटेलिजेंस एजेंसी हैं लाइक आईबी वगैरह, सबके साथ ये कोऑपरेट कर कर काम करते हैं। जब इनकी ज़रूरत होती है तो ये इंडिया लेवल से लेकर नेशनल लेवल तक काम कर, नेशनल लेवल से लेकर स्टेट लेवल तक काम करते हैं। और इसके अलावा दोस्तों ये the NCB also provide resources and training to the personnel of India's drug law enforcement agency in fighting drug trafficking. और ड्रग ट्रैफिकिंग से लड़ने के लिए ये कई सारी संस्था को ट्रेनिंग भी देते हैं, कई सारे संस्था के पर्सनल्स को ट्रेनिंग भी देते हैं, like India's drug law enforcement agency के जो पर्सनल होते हैं उनको भी ये ट्रेनिंग देते हैं कि किस तरह ड्रग ट्रैफिकिंग को रोका जाए। और इसके अलावा दोस्तों भारत में जितने भी आपके ड्रग पेडलर हैं, इसके अलावा फॉरेन में जितने ड्रग पेडलर हैं, सब पर इनकी नज़र रहती है। ये अपनी एक लिस्ट बनाते हैं कि भारत में ये एक पेडलर है, ये एक पेडलर है। अक्सर आपने सुना होगा कि रेप पार्टी होती है और रेप पार्टी में छापा पड़ता है। वो छापा कौन मारता है पता है? वो छापा एनसीबी मारती है। और एक बार इनके हत्थे चढ़ गए ना तो फिर बहुत दिक्कत होगी। अगर आप में से किसी ने फोर्स मूवी देखी होगी जॉन अब्राहम की, तो जॉन अब्राहम उसमें एनसीबी का ही ऑफिसर था, Narcotics Control Bureau का। तो आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर ये वीडियो आप लोग को पसंद आया हो, इसको लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलिए। Wish you all a very good luck, take care, good bye, Shaba खैर।